Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो आज हम करने वाले हैं NCERT में हमारा Rajasthan class eighth chapter number six vikaas yojnaye. तो हमने छह चैप्टर जो हैं वो पढ़ लिए थे, उनके क्वेश्चन आंसर जो है वो हमने कर लिए। हर एक क्वेश्चन जो है वो जितने भी बन सकते थे उस चैप्टर में वो सभी मैं आप लोगों को करवाती हूँ। क्यों करवाती हूँ, उसकी वजह ये है कि आप कोई भी एग्जाम देते हो जहाँ आपका राजस्थान का जीके पूछा जाएगा, यहीं से क्वेश्चन बनकर आता है। ठीक है, चाहे आपने अभी तक किसी का भी एग्जाम दिया हो या आगे कोई भी एग्जाम आप देंगे, इन बुक से आप नहीं बच सकते हो। सिक्स सेवन्थ मैंने आप लोगों को करवा दी है, एट्थ जो है वो मैंने आप लोगों को रीडिंग करवा दी थी। अब हम इसके क्वेश्चन आंसर भी कर रहे हैं। जो भी नए बच्चे हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो आता है तो उसकी सूचना आपको मिल पाए। तो इनको जो है वो आप साथ में ही याद करते चलिए ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। तो जिन बच्चों ने कोर्स लिया है, चाहे वो सेकंड ग्रेड का हो, चाहे उसने RBSE की जो ये सभी बुक्स हैं इनकी जो कोर्स लिया है, तो पीडीएफ में आपको ये जो है क्वेश्चन आंसर भी आपको मिल जाएंगे। जैसे जैसे क्वेश्चन आंसर कंप्लीट होते जाएंगे आप लोगों के पास पीडीएफ पहुंच जाएगी। तो आज का जो चैप्टर है vikaas yojnaye, तो इसको मैंने इस तरीके से जो है वो लेकर आई हूँ क्योंकि यहाँ पर जो है कृषि संबंधी योजनाएं हैं, शिक्षा संबंधी योजनाएं, स्वास्थ्य, रोजगार या फिर महिला बालिका के कल्याणकारी जो भी कार्य सरकार ने किए हैं जनता के हित के लिए, तो वो सभी योजनाएं जो हैं आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं। ठीक है, चाहे वो कृषि से संबंधित योजना हो, चाहे वो महिलाओं से संबंधित योजना हो या ग्रामीण विकास की योजनाएं हो, तो यहाँ से ऐसे ही क्वेश्चन जो है वो उठकर आ जाएगा। तो ये चार्ट जो है वो आपको याद करना है, तो कोशिश करूंगी आप यहीं पर याद कर लो। तो देखिए, कृषि संबंधी योजनाएं कौन सी हैं जो कि सरकार द्वारा जनता के हित के लिए चलाई गई हैं, तो जिसमें सबसे फर्स्ट है कृषि कल्याण कोष। तो यहाँ पर कृषि कल्याण कोष यानी कि कृषि से संबंधित जो है वो कोई भी कार्य हो तो उसमें कल्याण करना, तो किसानों को उत्पाद का यदि उचित मूल्य प्रदान करना, ठीक है, इसका मुख्य उद्देश्य है। यदि किसानों को उत्पादन का उचित मूल्य मिलेगा तो उनका क्या हो जाएगा, कल्याण हो जाएगा। ऐसे आप याद रखें, ठीक है, जैसे मैं आपको बता रही हूँ ऐसे ही आप याद रखें, क्योंकि बहुत सारी योजनाएं हैं तो बहुत सारी चीज आप कैसे याद रख पाओगे, तो ऐसे ही ट्रिक के माध्यम से आप याद रखें। कृषि कल्याण कोष यानी यह कल्याण होगा, और कैसे होगा कल्याण एक किसान का, जब उत्पाद का उसे उचित मूल्य मिल जाएगा। तो ये आपको याद हो गई। फिर देखें सेकंड है राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन। तो यहाँ पर खाद्य की बात हो रही है, खाद्य में आ जाएगा गेहूं और दालें। तो गेहूं और दालों की उन्नत किस्म, उन्नत जो किस्म है उसका उत्पादन इसका मुख्य उद्देश्य है। किसका, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन का। तो यहाँ पर खाद्य जो है इससे आप याद रखेंगे, इसका मुख्य उद्देश्य गेहूं और दालें।
थर्ड देखिए राष्ट्रीय कृषि विकास योजना। तो राष्ट्रीय कृषि विकास योजना क्या है? यानी कि राष्ट्रीय स्तर पर कृषि का विकास। इसका उद्देश्य है कृषि और संबंधित क्षेत्रों में वृद्धि दर को बढ़ाना। फोर्थ देखिए प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। तो यहाँ पर जो कृषि में जो सिंचाई की जाती है खेतों में, तो उससे संबंधित योजना है। तो इसका उद्देश्य क्या होगा? फसलों को उन्नत बनाने के लिए सिंचाई हेतु पानी उपलब्ध कराना। ठीक है, तो ऐसे ही लाइन जो है वो उठ के आ जाएगी, क्वेश्चन जो है वो ऐसे ही बन जाएगा। पूछा जाएगा राष्ट्रीय कृषि विकास योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है। अब मान लीजिए ये चारों ही ऑप्शन दे दिए जाएं तो आप हो जाएंगे कंफ्यूज, क्योंकि चारों में ही कृषि से संबंधित बात हो रही है, लेकिन यहाँ कृषि विकास योजना की बात हो रही है, तो यहाँ पर बिल्कुल सटीक आंसर ये है कि इसका उद्देश्य कृषि और संबंधित क्षेत्रों में वृद्धि दर बढ़ाना। ठीक है, तो ऐसे ही आप याद रखें। कई बार बच्चे पूछते हैं मैम इतनी सारी योजनाएं हम कैसे याद रखेंगे, तो ये ऐसे ही याद रखनी पड़ेगी। तो यहाँ सिंचाई की बात हो रही थी, कृषि सिंचाई योजना, तो यहाँ पर सिंचाई हेतु पानी उपलब्ध कराना। फिर देखें प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। तो यहाँ पर फसलों की जो बीमा योजना है उससे संबंधित जो कार्यक्रम है ये। तो यहाँ फसलों का बीमा करके किसानों को राहत देना इसका उद्देश्य है। सिक्स देखें राष्ट्रीय आयुष मिशन। राष्ट्रीय आयुष मिशन जिसमें औषधीय पौधों की खेती को प्रोत्साहन और दवाओं के लिए कच्चे पदार्थों की उपलब्धता को सहज बनाना। ठीक है, कि कच्चा माल जो है वो बहुत आसानी से मिल सके दवाइयों के लिए। तो यहाँ पर राष्ट्रीय आयुष मिशन, तो आयुष से याद रखिएगा औषधीय पौधे और दवाइयों के लिए कच्चे पदार्थ की उपलब्धता को सहज बनाना। आयुष से आप औषधीय पौधे याद रखें। फिर देखिए किसान कलेवा योजना, ये भी किस कृषि से संबंधित योजना है, क्योंकि यहाँ पर आ रहा है किसान। ठीक है, तो ये कृषि से संबंधित योजना हो गई। अब इसका उद्देश्य क्या होगा? कलेवा यानी कि भोजन से संबंधित है, तो किसानों को गुणवत्ता युक्त यानी अच्छा आहार पाने के लिए आर्थिक सहायता देना, यानी कि उन्हें बहुत अच्छा जो खाना है वो मिल सके, तो ऐसी जो है उनको आर्थिक सहायता देना, पैसों से संबंधित सहायता देना उनको गुणवत्ता युक्त आहार पाने के लिए। ठीक है, तो ये याद हो गया। राजीव गांधी कृषक साथी सहायता योजना, तो इसमें किसानों को जो है वो हेल्प मिलेगी। किस तरीके की हेल्प मिलेगी? कृषि से संबंधित, कृषि व्यापार के लिए व्यापारियों, कृषि श्रमिकों एवं मजदूरों को वित्तीय सहायता उपलब्ध कराना। ठीक है, तो राजीव गांधी कृषक साथी सहायता योजना, इसमें क्या है? कृषि कृषि व्यापार के लिए व्यापारियों, कृषि श्रमिकों एवं मजदूरों को वित्तीय सहायता उपलब्ध कराना। तो यहाँ पर एक साथी की तरह जो है वो किसान को हेल्प मिल रही है। तो बिल्कुल ये आठ क्वेश्चन जो है वो आपके बन जाते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो आप ये याद रखेंगे और इसी तरीके से याद करेंगे जैसे कि मैंने आपको बताए हैं। रट्टे नहीं लगाने हैं, इनको समझ के करना है, इनका कीवर्ड पकड़ना है और याद रखना है। दोबारा देखिए, कल्याण जो है वो कब होगा? कृषि में, जब किसान को उचित मूल्य मिलेगा उसके उत्पाद का। खाद्य सुरक्षा जो है, जहां पर गेहूं और दाल की बात की गई। कृषि विकास कब होगा? जब कृषि और उससे संबंधित क्षेत्रों में वृद्धि दर बढ़ेगी। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई में देखिए जो भी फसल है उसकी उन्नति के लिए सिंचाई हेतु पानी उपलब्ध होगा। प्रधानमंत्री फसल बीमा, तो यहाँ पर जो फसल है उसके ऊपर जो बीमा है उस पर किसानों को राहत देना। आयुष, आयुष में आपने याद किया राष्ट्रीय आयुष मिशन में औषधीय पौधों की बात की गई है, दवाओं की बात की गई है। किसान कलेवा योजना, यहाँ पर आहार की बात की गई है, ठीक है। राजीव गांधी कृषक साथी सहायता योजना, तो यहाँ पर किसान को एक साथी की तरह जो है उसको हेल्प मिले, आर्थिक सहायता मिले, वित्तीय सहायता मिले उसे कृषि में, ठीक है। चलिए, ये तो थी कृषि संबंधी योजनाएं। अगला देखिए आर्थिक क्षेत्र संबंधी योजनाएं। तो यहाँ पर देखिए कौन कौन सी हैं आर्थिक संबंधित योजनाएं। तो आए दिन आप लोगों ने भी इन योजनाओं के बारे में पढ़ा भी है और इनका जो है लाभ उठाया भी होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले है भामाशाह रोजगार सृजन योजना, आर्थिक यानी कि पैसे से संबंधित योजना। तो भामाशाह रोजगार सृजन योजना, तो यहाँ पर रोजगार मिलेगा युवा शिक्षित बेरोजगारों, महिलाओं, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, दिव्यांगजनों को स्वरोजगार के अवसर उपलब्ध कराना, ठीक है। तो यहाँ सभी तरीके के कमजोर वर्ग हैं जो कि जैसे कि शिक्षित बेरोजगार है, युवा है, महिलाएं हैं और ठीक है S C S T category है, दिव्यांगजन है, इनको रोजगार अवसर जो है उपलब्ध कराना भामाशाह रोजगार सृजन योजना का उद्देश्य है। तो मैं ऐसा सोचती हूँ आपको यहीं पर याद हो रहे होंगे। नेक्स्ट देखिए सेकंड, पंडित दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना। तो यहाँ पर ग्रामीण स्तर पर जो है कौशल योजनाएं चलाई गई इस योजना के अंतर्गत। कौन सी योजना है? पंडित दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना। तो सबसे पहले ग्रामीण युवाओं में कौशल विकास द्वारा गरीबी का निवारण करना, ठीक है। तो यहाँ पर आर्थिक रूप से ही बढ़ावा देने की बात हो रही है, सबसे पहली बात यह है। तो हमने इससे पहले जो क्वेश्चन पढ़ा था उसमें कृषि संबंधित योजना थी, कृषि से संबंधित जो भी प्रॉब्लम है उनको समाप्त करना और किसानों को उनका जो है वो फायदा उनको उपलब्ध कराना, ठीक है। और यहाँ पर रोजगार की बात हो रही है। मुख्यमंत्री युवा संबल योजना, तो यहाँ पर शिक्षित जो युवा है, युवा की बात हो रही है, शिक्षित युवाओं को दो वर्ष की अवधि के लिए बेरोजगारी भत्ता देना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए भामाशाह योजना, इसका लाभ जो है वो अधिकतर लोगों ने उठाया है। तो भामाशाह योजना यानी वित्तीय एवं गैर वित्तीय लाभों को सीधे जरूरतमंद तक पहुंचाना, ठीक है। तो ये कैसी है? ये आर्थिक क्षेत्र से संबंधित योजनाएं हैं चारों, ठीक है। तो यहाँ दोबारा से देखिए इसको, भामाशाह रोजगार सृजन योजना, यहाँ रोजगार का सृजन किया जा रहा है जो भी कमजोर वर्ग है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना, तो यहाँ जो ग्रामीण युवा हैं इनको जो है कौशल विकास द्वारा गरीबी जो है उनकी हटाई जाएगी। मुख्यमंत्री युवा संबल योजना, इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? यहाँ पर भी युवाओं को दो वर्ष के लिए बेरोजगारी भत्ता देना, जो भी शिक्षित युवा है, ठीक है, जो पढ़ाई कर चुके हैं और नौकरी की तलाश में है, तो उनकी जब उम्र जितनी डिसाइड की जाती है तो उस तक उसे दो वर्ष की अवधि के लिए बेरोजगारी भत्ता देना। भामाशाह योजना, इसमें सीधे जरूरतमंदों तक जो है वो लाभ पहुंचाया जाता है, चाहे वो वित्तीय लाभ हो चाहे वो गैर वित्तीय लाभ हो। तो ये थी आर्थिक क्षेत्र संबंधित योजनाएं। तो कई क्वेश्चन जो है वो बन जाते हैं यहाँ से। स्वास्थ्य संबंधित योजनाएं देखिए, तो यहाँ स्वास्थ्य की बात होगी। तो इन योजनाओं में या इन कार्यक्रमों का जो नाम है, सबसे पहले देखिए राजस्थान जननी शिशु सुरक्षा योजना। तो जब मैंने चैप्टर पढ़ाया था तब भी आपको ये चीजें समझाई थी, तो अब आप जो है वो इनको यहीं पर याद कर लें। योजना का नाम क्या है? देखिए योजनाएं जो हैं वो बच्चे जो हैं वो घबराते हैं और योजना का जो टॉपिक है इसको बिल्कुल डिलीट मार देते हैं और सोचते हैं ये नहीं याद करेंगे, ऐसा वो सोचते हैं और उसे हटा देते हैं। जबकि मैं ऐसा सोचती हूँ कि यहाँ से आपके एक दो मार्क्स जो है वो फ्री के होते हैं, ठीक है। बस थोड़ा सा समझना है, यहाँ पर आपको इतना ज़्यादा लंबा चौड़ा याद भी नहीं रखना है, बस योजना का नाम और उसका उद्देश्य उसी से रिलेट होगा। तो राजस्थान जननी शिशु सुरक्षा योजना, तो इस योजना में जननी यानी माँ और शिशु यानी बच्चा, तो इन दोनों की सुरक्षा का ध्यान रखा जाएगा। तो इसका मुख्य उद्देश्य है मातृ एवं शिशु मृत्यु दर को कम करना, ठीक है। आगे देखें आशा सहयोगिनी, तो आशा सहयोगिनी जो कि आंगनवाड़ी में देखा होगा आपने, तो गर्भवती महिलाओं के सुरक्षित प्रसव यानी कि उनकी जो डिलीवरी है वो सही से हो पाए, स्वास्थ्य की देखभाल हो पाए, घर पर पोषण और पोषण सहायक सेवा उपलब्ध कराना आशा सहयोगिनी इस योजना का उद्देश्य है। नेक्स्ट देखें राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन, तो राष्ट्रीय स्तर पर स्वास्थ्य मिशन योजना का उद्देश्य है, इसमें ग्रामीण भी आ जाएगा शहरी भी आ जाएगा, ठीक है। तो ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में स्वास्थ्य प्रणाली को मजबूत करते हुए न्याय संगत, सस्ती और गुणवत्ता युक्त स्वास्थ्य सेवाओं को सार्वभौम बनाना, ठीक है। तो राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन में याद रखें ग्रामीण और नगरी दोनों आ जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए जननी एक्सप्रेस, तो जननी इसमें तो माँ आएगी इस योजना के अंतर्गत, तो माँ से संबंधित स्वास्थ्य की बात होगी। तो जननी एक्सप्रेस योजना गर्भवती महिलाओं एवं नवजात शिशुओं को चिकित्सा संस्थानों तक लाना और घर ले जाना। तो यहाँ बिल्कुल देखो स्पष्ट दिख रहा है, जननी यानी कि माँ और एक्सप्रेस यानी कि ले जाने वाला कोई साधन होगा, ठीक है। तो ऐसे जो है चिकित्सा संस्थानों तक जो है वो माँ को ले जाना, जो भी जैसे कि जो नवजात शिशु है जो अभी अभी हुआ है तो उसको और उसकी माँ को, या फिर कोई गर्भवती माँ हो तो उनको जो है वो हॉस्पिटल तक ले जाना, इसे जननी एक्सप्रेस योजना का उद्देश्य है। फिर देखिए आयुष्मान भारत, आयुष्मान भारत इसमें जो सरकारी एवं निजी अस्पतालों में, गवर्नमेंट और प्राइवेट में सामाजिक एवं आर्थिक रूप से पिछड़ी जातियों को कैशलेस इलाज उपलब्ध कराना। आयुष्मान भारत योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? आपने न्यूज़पेपर वगैरह भी आप पढ़ते हैं तो वहां देखा होगा। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य राष्ट्रीय स्तर पर जो भी गवर्नमेंट और प्राइवेट हॉस्पिटल हैं वहां पर जो भी आर्थिक रूप से जातियां हैं, पिछड़ी जातियां, तो उनको मुफ्त में इलाज करना, ठीक है, इस योजना का उद्देश्य है। मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना एवं मुख्यमंत्री निःशुल्क जांच योजना, तो यहाँ पर जांच बिल्कुल फ्री में, दवा जो है वो बिल्कुल फ्री में मुख्यमंत्री योजना के अंतर्गत यहाँ इसका मुख्य उद्देश्य रहेगा। सर्वाधिक उपयोग में आने वाली दवा राज्य के सभी चिकित्सा संस्थानों में निःशुल्क उपलब्ध कराना एवं वहां बीमारियों की निःशुल्क जांच प्रदान करना, ठीक है। तो ये स्वास्थ्य संबंधी योजनाएं हो गई, ठीक है। राजस्थान जननी शिशु सुरक्षा योजना, तो इसमें माँ और बच्चा इन दोनों की जो मृत्यु दर है इसको कम करना, तो उनकी स्वास्थ्य पर ध्यान देंगे तो उनकी मृत्यु दर तो बिल्कुल कम हो ही जाएगी, ठीक है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। आशा सहयोगिनी, जो भी गर्भवती महिलाएं हैं उनकी जो है वो देखभाल करना, ठीक है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन, यहाँ पर राष्ट्रीय स्तर पर ग्रामीण शहरी जो क्षेत्र हैं वहाँ पर जो है स्वास्थ्य संबंधी जो है सेवाएं उपलब्ध कराना। जननी एक्सप्रेस एक जो है जो भी हॉस्पिटल तक ले जाने के लिए एक तरह के की ये सोचिए वाहन है जो कि गर्भवती महिला और नवजात शिशु को जो है चिकित्सा संस्थान तक पहुंचाए। आयुष्मान भारत योजना, इसका क्या उद्देश्य है? तो इसका जो है जो भी आर्थिक रूप से जातियां हैं, पिछड़ी जातियां, तो उनको जो है प्राइवेट या फिर गवर्नमेंट हॉस्पिटल में यहाँ पर फ्री में इलाज कराना। फिर देखिए मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना, फ्री में दवा देना, फ्री में इनकी जांच करना, इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। तो हमने तीन योजनाएं देखी, कृषि संबंधी योजना, आर्थिक क्षेत्र की योजना और स्वास्थ्य संबंधी योजना। तो मैं ऐसा सोचती हूँ आपको तीनों योजनाएं यहाँ पर ही याद हो गई होंगी। एक बार और वीडियो देखिएगा जिससे कि आपको ये और भी अच्छे से याद हो जाएगी। क्वेश्चन फोर देखिए, महिला सशक्तिकरण संबंधित योजनाएं। तो यहाँ पर हम महिलाओं को जो है मजबूत करने की बात करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए योजना का नाम है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, यानी बेटी को तो बचाना है, जो कन्या भ्रूण हत्या है उसको रोकना है और उसके बाद बेटी को पढ़ाना है। तो यहाँ पर बेटी को आगे बढ़ाना है, ऐसा उद्देश्य रहेगा। कन्या भ्रूण हत्या रोकना और बालिका शिक्षा को प्रोत्साहन देना। ठीक है, नाम से ही पता लग गया इसका मुख्य उद्देश्य। नेक्स्ट जो योजना है देखिए स्वावलंबन योजना। स्वावलंबन योजना यानी कि गरीब महिलाओं, विधवा, परित्यक्ता और ग्रामीण महिलाओं के जीवन स्तर में सुधार करना। ठीक है, जो कि असहाय हैं तो उनके लिए स्वावलंबन योजना जो है वह चलाई गई है। साझा अभियान, तो इसमें बाल विवाह से मुक्ति प्राप्त करना इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। किस योजना का? साझा अभियान योजना का। गरिमा बालिका संरक्षण एवं सम्मान योजना, तो यहाँ पर बालिका की जो गरिमा गौरव है उसको सुरक्षित रखना, उसे सम्मान देना इसका मुख्य उद्देश्य रहेगा। बालिका संरक्षण में संलग्न व्यक्तियों एवं संगठनों को सम्मानित करना, जो भी बालिकाओं की शिक्षा के बारे में, उनके स्वास्थ्य के बारे में सोचते हैं तो ऐसे जो संगठन है, ऐसे जो व्यक्ति हैं उनको सम्मानित करना इसका मुख्य उद्देश्य रहेगा। मुख्यमंत्री राजश्री योजना, तो यहाँ पर मुख्यमंत्री राजश्री योजना में लड़कियों में शिक्षा और स्वास्थ्य की स्थिति में सुधार करना। I am Shakti fund, तो I am Shakti fund, तो यहाँ पर जो है फंड का मतलब क्या है कि कोई भी आर्थिक रूप से सहायता उपलब्ध कराई जाएगी। तो महिला स्वयं सहायता समूह को आर्थिक सहायता प्रदान कर महिलाओं को जो है वो आत्मनिर्भर बनाना इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। ठीक है, अब इन योजनाओं के बारे में जो है वो हमें पता ही नहीं होता है कि ऐसी भी योजनाएं चल रही हैं। ठीक है, क्योंकि हम जो है वो अपने कामों में इतना व्यस्त रहते हैं कि हमें खुद ही नहीं पता होता है कि सरकार द्वारा हमारे लिए कौन कौन सी योजनाएं जो है वो चलाई जा रही हैं। तो ये चीज़ें जो हैं वो आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी। ठीक है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तो यहाँ पर बेटी को बचाना है और बेटी को पढ़ाना है, इसका उद्देश्य है। स्वावलंबन योजना, जो भी कमजोर, जो भी महिलाएं हैं, गरीब महिलाएं हैं, विधवा हैं, ठीक है, तो उनके जीवन स्तर को सुधारना है। साझा अभियान, बाल विवाह से मुक्ति प्राप्त करना। गरिमा बालिका संरक्षण सम्मान योजना, तो यहाँ पर जो है बालिकाओं को जो संरक्षण प्रदान करती हैं उनका जो है वो गौरव सम्मान करना। ठीक है, मुख्यमंत्री राजश्री योजना, तो यहाँ पर शिक्षा स्वास्थ्य की स्थिति में सुधार करना। I am Shakti fund, यहाँ पर आर्थिक सहायता जो है वह महिलाओं को उपलब्ध कराना। तो ये मुख्य उद्देश्य रहेगा महिला सशक्तिकरण संबंधित योजना का। फिर देखिए क्वेश्चन फाइव क्या कह रहा है, ग्रामीण विकास संबंधित योजनाएं। तो यहाँ पर ग्रामीण स्तर पर जो है विकास हो, ऐसी योजनाएं जो है वो चलाई गई हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सभी में आपको ग्रामीण संबंधित जो है वो बातें मिलेंगी। मुख्यमंत्री आदर्श आदर्श ग्राम पंचायत योजना, तो यहाँ पर चयनित गांवों में कृषि, शिक्षा, स्वास्थ्य, पर्यावरण के साथ साथ लोकतांत्रिक मूल्यों का विकास करना मुख्यमंत्री आदर्श ग्राम पंचायत योजना का उद्देश्य है। स्वच्छ भारत अभियान सभी ने सुना है, तो स्वच्छ करना है भारत को। ठीक है, तो ग्रामीण स्तर पर स्वच्छता हेतु देश को खुला शौच मुक्त बनाना, कचरे का संग्रहण एवं निस्तारण आदि। तो आपने देखा भी होगा कि गांव-गांव में जो है आ, सरकार द्वारा जो है वो शौचालय बनाए भी गए हैं ताकि वहां पर जो है सफाई वगैरह उनका ध्यान दिया जाए और स्वास्थ्य संबंधित जो भी प्रॉब्लम आती है वो ना हो। अटल भूजल योजना, तो यहाँ पर क्या है, भूजल यानी कि भूमि का जो जल है उसको जो है वो क्या करना, उसको वेस्ट ना होने देना। ठीक है, तो सामुदायिक सहयोग के माध्यम से भूजल प्रबंध में सुधार लाना। ठीक है, स्पेशल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम, तो इसका उद्देश्य क्या है, जो भी स्पेशल एरिया है यानी कि कुछ ऐसा क्षेत्र जो मेवात, डांग, मगरा, सीमांत क्षेत्र, ऐसे जो क्षेत्र हैं इनका डेवलपमेंट करना। मनरेगा, मनरेगा ये तो रोजगार से संबंधित है ग्रामीण क्षेत्र में। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना, एक तो आपको ये फुल फॉर्म याद रखेंगे, मनरेगा की फुल फॉर्म क्या होती है। यहाँ पर ग्रामीण परिवारों को वर्ष में न्यूनतम सौ दिन का रोजगार उपलब्ध कराना। कितने दिन का, ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है कि मनरेगा में ग्रामीण परिवारों को एक वर्ष में न्यूनतम कितने दिन का रोजगार उपलब्ध कराया जाता है, तो सौ दिन का। ठीक है, प्रधानमंत्री आवास योजना, तो यहाँ आवास से संबंधित बात होगी, तो उद्देश्य क्या होगा कि भाई मकान वगैरह जो है वो उपलब्ध कराए जाएं, ग्रामीण क्षेत्रों में पक्के मकान उपलब्ध कराना। ग्रामीण गौरव पथ, पथ का मतलब होता है रास्ता, तो रास्ते की बात होगी, तो इसका उद्देश्य है ग्रामीण सड़कों को मेगा हाईवे से जोड़ना। ठीक है, तो जो भी ग्राम स्तर पर जो सड़कें हैं उनको मुख्य जो शहरी सड़कें हैं उनसे जोड़ना। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, इसका उद्देश्य है ग्रामीण क्षेत्रों में सड़कों का विकास करना। ठीक है, तो ये थी ग्रामीण विकास संबंधित योजनाएं। एक एक पॉइंट आप पढ़ेंगे ना तो आपको बिल्कुल योजनाएं जो है वो याद हो जाएंगी। पूछा जाएगा आपसे एग्जाम में कि ये जो है कौन सी योजना है, ग्रामीण विकास संबंधित योजना है, कृषि विकास संबंधित योजना है, स्वास्थ्य विकास संबंधित योजना है। ठीक है, तो ऐसे आप जो है वो एक एक पढ़ेंगे तो आपको ये याद होगी।
तो आज हम यहीं तक करेंगे क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन फाइव दिखाई दे रहा है, लेकिन आपके जो है वो तीस बत्तीस क्वेश्चन जो है यहाँ पर बनकर आ गए हैं। ठीक है, योजनाओं के नाम, इनका उद्देश्य मैंने याद कराने की कोशिश की है, आपको यहीं पर याद हो गए होंगे। ये मैंने इसलिए याद करवाया आप लोगों को क्योंकि बच्चे जो हैं योजनाओं से काफ़ी डरते हैं। तो यहाँ पर आप लोग पढ़ेंगे, आपको बहुत ईजी लगेगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसके बाद हम इसी चैप्टर के जो है वो नेक्स्ट क्वेश्चन करने वाले हैं। Thank you.